हाई फ्रेंड्स आज हम आपको ब्लौज की कटिंग करना और सिलना बताएंगे बहुत दीजी तरीके से ये देख़िए यह हमने ब्लेक कलर का कपड़ा लिया है और जो हम यह ब्लौज बनाने जा यह हम एक healthy औरत के लिए बनाने जा रहे हैं यह दिखिए यह हमने black color का कपड़ा लिया है और उसके बाद हम कपड़े को इस तरह से फोल्ड करेंगे यह दिखिए फोल्ड कर लिया और सबसे पहले तो हम अपनी लेंथ ना पेंगे हमें अपनी blouse की लेंथ कितनी रखनी है हम 16 इंच पे निसान लगाएंगे यहां पर और इसको यहां तर मार्किंग करेंगे इस तरह से अब अब सबसे पहले हम इसकी फिटिंग देखेंगे यह देखिए हमने 13 इंच लिया है यह हमने आपको बताई एक healthy औरत के लिए है तो आप अपनी फिटिंग के हिसाब से ले सकती है सबसे पहले हम गले का निसान लगाएंगे सबसे पहले हम गले का निसान लगाएंगे यहां से हम 3 इंच लेंगे और एक निसान और लगाएंगे हम 7 इंच पे यहां पे और एक निसान हम 6 and 1.5 इंच पर लगाएंगे इतना यह हमारा फ्रेंट गला होगा और एक निसान हम 9 इंच पर लगाएंगे यह हमारा बैग गला होगा और अब हम यहां से मुढ धू का निसान लगाएंगे जो हम सेवन इंच पे लगाएंगे यह हमारा सेवन इंच हो गया और इसके बाद इसको इस तरह से बाद कर देंगे और इसको भी इस तरह मिला देंगे यहां से यह इतना कपड़ा हमारा एक्सट्रा होगा और यहां से हमारी सिलाई की फिटिंग आएगी उसके बाद हम यहां से पहले दो इंच की गुलाई करेंगे यहां से इस तरह से और फिर हम एक इंच की करेंगे फ्रेंट वाले गले में इस तरह से यहां पर भी हम गुलाई करेंगे और यहां से आधा इंच लेकर इतना इस तरह से मिलाएंगे सबसे पहले तो हम इस एक्स्ट्रा कपड़े को निकालेंगे यह हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा निकल गया और फिर हम जो हमारा यह फ्रेंट वाला गला है इसको काटेंगे और यहां से भी इसी तरह से काटेंगे इसके बाद हम पहले यह बैक वाला निकालेंगे इस तरह से और जो हमारा यह दागे निकले हुए यह कपड़ा हम निकाल देंगे और सबसे पहले हम अपना यह यहां से हम यह हमारा फ्रेंट गला है तो हम इसे यहां से थोड़ा सा कट करेंगे इस तरह से और यह हमारा बैक गला है यह देखें यह हमारा निसान जो होनने लगाया था यह यहां तक हम इसे भी इसी तरह से काटेंगे यह हमारा बैग गला हो गया अब सबसे पहले तो हम जो हम अपनी फाइनल लेंथ रखेंगे इतना हम सिलाई के लिए छोड़ेंगे और जो हमारी फाइनल लेंथ होगी वो होगी हमारी 14 इंच इतनी और जो हमारा ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे तो यहां से और यहां तक हम अपनी चुन्नटों के निसान लगाएंगे जो हम बैख हिस्ते में डालते हैं तो हमें चुन्नटे इस तरह लगानी है कि हमें ये कपड़ा छोड़के अगर हम चुन्नटे यहीं से ना पेंगे तो अगर यहां पे लगाएंगे तो यह छोटी हो जाएंगे जब इसे फोल्ड करेंगे तो हमें इस हिसाब से चुन्नटे डालनी है कि ये कपड़ा भी छोड़ना है क्योंकि ये तो हमारा अंदर की तरफ मुड जाएगा और ये भी अंदर की तरफ इस तरह से तो हमें ये हिसाब देखना है कि हमें तैयार चुन्नटे कितनी रखनी है हम यहां 10 इंच में निसान लगाएंगे यह देखिए यह हमारा 10 इंच हो गया जो हम इस कपड़े को इतना फोल्ड करेंगे इतना और यह भी हमारा इतना से लाई में जाएगा तो हमारी इतनी तैयार होंगी ऐसे हम इस तरफ लगाएंगे यह हमारा बैक वाला पीस हो गया अब हम फ्रेंट पीस पे मार्किंग करेंगे यह देखिए इसे भी हम इसी तरह से ना पेंगे हाप इंचल इस लाई के लिए छोड़ेंगे और फिर यहां से भी हमें इतनी लेंट रखने है 14 इंच तो यहां पे भी हम इसी तरह से इतना कपरा जो हमारा अंदर की तरफ को फोर्ड होगा वो यह हो गया तो हमें चुन्नटों के निसान इसी प्रकाल लगाने है यह भी हमें यह देखिए 10 इंच पे लगाना है हमें इंच टे यह देखिए 2 इंच है हमारा यहां से 2 इंच यहां से नाप कर आप ऐसे सीधा इंच टेप रखें यह हाप इंच छोड़के हाप इंच छोड़के 14 इंच हमारा यहां पे है यहां पे आप ऐसे इंच्टेप रखे और सीधर 10 इंच पे एक निसान लगाएं इस तरह से यह देखिए यह हमारे पहली चुन्नट हो गई उसके बाद आप अब यह देखिए यह हमारे पहली चुन्नट डल चुकी है इसके बाद हम यहां से जहां पे हम अपने फिटिंग का निसान लगा से हैं यहां से हम 4 इंच ना पेंगे यह देखिए यह हमारे यहां से 4 इंच है यहां पे हम निसान लगा के यह देखिए और इस निसान को इस तरह से मिलाएंगे इस तरह से यह देखिए यह हमारी दूसरी चुन्नट हो गई उसके बाद हम यहां से इस तरह से इंच टेप को इस तरह से रखेंगे देखिए यह हमने आड़ा इंच टेप रखा है इस तरह से और इसको हम इस तरह है जहां से हम अपनी बाजोय लगाएंगे वहां पे बीच मे निसान लगाना होता है जांसे हम गुलाई करते हैं यह हमारे तेन चुनटे हो गई उसके बाद हम यहां से एक निसान हम 6 इंच पर लगाएंगे देखें नीचे से हमारे 6 इंच है यहां पर और उसके बाद हम इस तरह sing 3 एंड 5 इंच तक ऐसे मार्किंग करेंगे इस तरह से ये देखिए ये हमारी चारो चुन्डटे हो गई उसके बाद हम इसे ऐसे कप्ला रखके और ऐसे हाथ से इस तरह से करेंगे तो ये हमारी इस तरब भी आ जाएंगी ये देखिए ये हमारी दोनों तरब कुछ उन्डटे आ लिए इसके बाद हम पीस को लग करेंगे ये हमारा फ्रेंट पीस अलग हो गया और ये हमारा बैक पीस हो गया और ये हमारी बाजू है देखिए बाजू हमने पहले से ही इसका कप्रा कट किया हुआ है हम इस पर आपको निसान लगाना बताएंगे सबसे पहले तो हम इसकी लेंट ना पेंगे इसकी लेंट है टैन इंच तो हम अब यहां से हम यहां से हमारी शिक्स एंड हाप इंच है तो यहां से हम जब हम जैसे मान लो यहां से हमारी शिक्स एंड हाप इंच है तो इसमें से हम दो इंच कम लेंगे तो यहां से हम फोर इंच लेंगे यहां से फोर इंच लेंगे और इस तरह से यहां से एक निसान लगाएंगे अब जो हमारी बाजू की फिटिंग होती है वो अगर 6 इंच है तो आप 2 इंच एक्स्ट्रा लें तो हम 8 इंच पे निसान लगाएंगे यह देखिए यह हमारा 8 इंच पर ही है देखिए अब यह हमारा निसान यहां से सही है बिल्कुल 2 इंच कपड़ा हम एक्स्ट्रा लेते ह हुआ हैं उसके बाद इस निसान को हुआ है जो हमारा ये कॉवनर है यहां तक इस तरह से मिलाएंगे हे इस तरह से हुआ है और यह हमारा जो हुआ हम आगे वाले पीस में कट करेंगे वह कपडाएगा करते हैं सबसे पहले तो हम यह उपर बाला कट करेंगे और हम यह ज़िए यह हमें सिर्फ आगे की तरफ से ही गत करना है पीछे वाली जो हम पीछे लगाते हैं बाजू उसमें से नहीं इस सिर्प आगे की तरप से हमें हलका सा कट करना होता है यह देखिए यह हमारा फ्रेंड पीस पे आएगा और इसके बाद यह हम हापें सिलाई के लिए छोड़के इतना यहां से हमारा इतना सिलाई में जाएगा और उसके बाद हमारी 5 इंच हमारी फाइनल है जो हमारा यह कपड़ा होगा इसे हम अंदर की तरप को इस तरह से पूर्ड करेंगे तो यह हमारी बाजू फाइनल है कटके और जो हम अपनी गले पे डिजाइन बनाएंगे उसके लिए हमने यह वाइट और यह बलेक कलर के पट्टियां काटी हुई है यह देखिए यह हमने एक पट्टिन आपके बताते हैं यह देखिए थिरी इंच तो यह चोड़ी है और थिरी इंच लंबी है इसी के हिसाब से हमने यह सारी पट्टियां काटी हुई है यह देखिए इसी के हिसाब से हमने यह अपनी सारी पट्टियां एक पट्टि काटके सारी पट्टियां इसी हिसाब से वाइट और ब्लैक दोनों एक हिसाब से कटी हुई है और उसके बाद जो हमारे यह आई बनते हैं और रूक लगते हैं उनके लिए हम पट्टियां निकालेंगे यह देखे है जिस पर हम अपने रूक को लगाएंगे और यह वाली पट्टि है इस पर हम अपनी आई बनाएंगे अब यह सब हमारा तयार है अब हम आपको सिल कर बताएंगे अब यह देखिए यह हमारी दोनों पीस रख लिए हमने और हम इनकी पहले सबसे पहले हमें इनकी चुन्नटे भरेंगे यह हमारा जिस पर हमने लिसान लगाया है यह भी हमारा सीधा है और यह भी तो हम सबसे पहले इस पर चुन्नटे डालेंगे चुन्नटे हमें इस परकार डालनी है कि यहां से तो हमें इतना हाप इंच कपड़ा नीचे से लेना है जहां इसे सिलेंगे देखे इतना हाप इंच और फिर हमें उपर से उपर से बहुत ही कम कर देना है इस तरह से लाखे और यहां पर इस तरह से धावी छोड़ देना है देखे यहां से ज़्यादा और फिर यहां से कम यहां से कम यहां से पिलकुल कम इस तरह से चुन्नटे भरे जाती है इसके बाद हम यह वाली चुन्डट भरेंगे इसमें से हमें कपड़ा यहां जो हमारी पहली चुन्नट होती है उसी यही भन्नी होती है हमें सबसे यहां से ज़्यादा कप्र लेंगे वरना हमें सारी चुन्नटे सेम भन्नी होती है ऐसे ही हमें यह भी ऐसी भन्नी पड़ेगी अब हमारी एक तरफ की चुन्नटे भरके तैयार है अब हम आपको उर्टा सीधा बताते हैं यह देखें यह देखिए यह हमने चुन्नटे भर ली अब आप इस चुन्नट के पड़ेगी तरह रख और गले से गला इस तरह से मिलाना है यह देखिए यह भी हुब तरफ को भी हमने गला काटा हुआ है और यह हमारे ज़ग पर हम बाजुए लगाती है तो हमें उसी हिसाब से इस तरफ कोई चुन्नट डालनी है यहां से भी हमें ऐसी घुन्नी है यहां से हाप इंच नीचे से ज्यादा लेकर और उपर से ऐसे ही अब हमने आपको उल्टा सीधा बता दिया है अब हम ऐसे ही भरेंगे सेम जैसे हमने यह चुन्नटे बरी अब यह देखिए यह हमने दोनों अपने चुन्नटे भर के तयार कर लिए हैं फ्रेंट वाले पीस लीए दिखिए यह दोनों इस तरह से हमने इसमे भर के तयार कर ली हैं और यह हमने बॉझ इसले से चुन्नटे डाली है यह देखिए यहां से हमने कपड़ा थोड़ा सा जादा लिया है और यहां से कौंँ जैसे हमने आपको फस्ट वाली चुन्णट बताई थी उसी हिसाब से हमने अपनी ये दोनों चुन्णटेव इसी प्रकाड ढाली है और हम इसमें जो हमने पंटियां काटी हैं इनले इसे हम आपको डिजाइन बनाना बताएंगे अब ये देखिए जो हमने अपना ये गला काटा हुआ है उस पे हमने सबसे पहले हम ये वाइट कलर की पट्टी लेंगे इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे ये देखिए ये हमने नीचे रखी नीचे रखने के बाद ये हमने ब्लेक कलर की पट्टी को भी इसी तरह से फोल्ड क करेंगे इस तरह से ऐसे ही हम सारी पट्टियां ऐसे ही लगाएंगे यह देखिए यहां से मसीन को उठा के और इस तरह से इसके नीच लाके और फिर ब्लेक कलर की भी इसी के ऊपर रखनी है इस तरह से बहुत ही फिनीशिंग के साथ यह दिजाइन बनाना है ज्यादा गले से ऊपर भी नहीं आए सिलाई उसी सिलाई के जहां से हम ने कटा हुआ है हम सफ्प हाप इंच हम हापतना ले सकते हैं किसरा इतना यहां तक नहीं ले सकते हैं अगर यहां सब्लार बढांगे जर तो घला ह हो सकता है इसलिए हमको कम कम कपड़ा सिलाई में दबाना है ऐसी हमें सारे कमूरे इसी प्रकार लगाने हैं यह हमारे सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट थी उनी की रिक्वेस्ट पे हमने कमूरे वाला गला बताया है अगर उनको और और प्रकार का कमूरे वाले गले दो प्रकार के होते हैं, अगर उनको और प्रकार का देखना है तो हम उनको वो भी बताएंगे, वो कटिंग में होता है, और ये हम हाज से बनाते हैं, वो कट करके कपड़े बनाया जाता है, अगर उनको वो चाहिए तो हम वो भी बना के अब ये देखे फ्रेंड्स ये जो हमारी सेफ है गले की इसको आपको बहुत ही हिसाब से लेना है अगर आप इस तरह से ही रखे चले जाएंगे तो ये कपड़ा आपका यहां तक हो जाएगा और गला बिल्कुल भी सेट नहीं आएगा तो हम आपको बताते हैं किस तरह से रखना है इस तरह से यह गले की सेप यहां से यहां तक जा रही है तो हमें इस तरह से रखना है कि यह देखिए आप आप इस तरह से यहां से सिलाई के ऊपर ऐसी लाना है जाए और आप ऐसे ही हमको यहां से भी इसी तरह से लाना है यह देखिए यह गुलाई में है तो गुलाई में हमको यह रखने है नहीं तो गले की सेप नहीं आएगी इस तरह से यह देखिए अब ये देखे फ्रेंट्स यहां से हमने अपना ये सबसे पहले तो हमने ये सारे कमूरे लगा के रैडी कर लिए हैं उसके बाद यहां से कपड़ा कट कर दिया है हम आपको यहां से बताते हैं ये देखे इस परकार से कपड़ा कट करना है कि सिलाई न कटे और जब हम इसके पर पाई पिन लगाएं तो वो भी अच्छे से आए इस तरह से यह देखिए यहां तक कपड़ा बरावर बरावर कट करना है यह देखिए चारू तरब से कपड़ा कट कर लिया है अब हम इसमें पाई पिन लगाएंगे यह देखिए यह हमने तिर्ची पाई पिन कट करके वाइट कलर की और यह हमने इसी तरह से सिली है यह देखिए यह हमारा सीधा साइड है यह हमारा उल्टा साइड है आप देख सकती है इस तरह से और उसके बाद हमें यह इस कपड़े के उपर जो हमारा यह गला है इसी सिलाई के उपर यह देखिए जहां पर हमने कमूरे लगाए थे जो हमने यह सिलाई लगाई थी इसी सिल सब्सक्राइब गले को सीधा करके और फिर ऐसे ही सेप में लगानी है हमें पंजे को उठा के हलका सा गले को ऐसे गुमा के और फिर ऐसे पट्टी को खुंच के तब लगानी है यहां से ऐसे ही हम चारों तरफ ऐसे ही पाइपिन लगा के तयार कर लेंगे यह देखें यह हमारा फ्राइनल हो गया यह हमने लगा के तयार कर लिए है यहां पर हमारा फ्राइनल हा गया और हम इस कपड़े को यह देखें यह हमारा जो कमुरे लगा dec दाप देखें तेखें और देखें आप देख सकते हैं यह निकला हुआ है इस कपड़े को हम इस payment से इस तरह से दबाएंगे यह देखें इस तरह से को और हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है अब यह देखिए friends हमने इसमें white color का धागा डाल लिया है क्योंकि हम white पट्टी लगा रहे हैं तो black color का धागा इसमें दिखता इसलिए हमने white color का धागा इसमें डाल लिया है अब देखिए पट्टी को हम इसी तरह से इस तरह से इस एक्स्ट्रा कपड़े को इस तरह चुपाएंगे इसके अंदर और इसे पाइपिन को बराबर बराबर ऐसे ही लगाएंगे जब होटिस मिस सब्सक्राइब एफ यह कपड़ा वी अंदर को आ जाएगा और वहारी प्छाइब अब देखिए फ्रेंट्स घंड पाइप इन लगा के तैयार कर लिए है इसके बाद आभी देखिए हमने अपना बैक वाला हिस्सा बना के तैयार कर लिया। इसके बाद हम उससे पर फ्रेंट वाला नाएंगे तो इससे टारीच और लेफ्ट साइट है तो हम जो हमाए रायट यहे policy लगाएंगे और जो हमारा लेफ्ट साइड है उसमें हम पत्टि को पहले रखके इस तरह से झाल देखिए हैं 我 SMEE एक सिलाई लगाके पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे इस तरह से यह हम आपको लगाते टाइम बताएंगे सबसे पहले जो हमारा यह राइट साइड है इस पर पट्टी लगाएंगे यह हमारा सीधे हाथ की तरफ को आता है इस तरह से तो हम इस पर पहले पट्टी यह देखिए यह हमने इस तरह से पट्टे डपल की है और इस पर सीधी सिलाई लगाएंगे यह देखिए पट्टी पर सिलाई लगके तयार है उसके बाद हम इसे यह जो हमारा एक्स्ट्र कपड़ा इसे हम इस तरफ को करके और एक सिलाई उपर से लगाएंगे यह एक सिलाई हो गई उसके बाद हम मसील को ऐसे गुमा के जिसमे हम आई बनाएंगे जिस — में हमारा जो भीच-वाला हिस्सा अएगा इसमेहमारी आई बनेंगी जिसमें हम वुख डालते हैं यह देखिए यह हमारा यह बनके तयार है उसके बाद जो हमारा यह लेप्ट साइड का है उसमें भी हम ऐसे ही लगाएंगे देखिए सबसे पहले तो हम एक सिलाई लगाएंगे इसमें हम अपने हुक लगाएंगे कि अपने के बाद में कपड़े को हम इस तरह से इतना अंदर की तरफ फोल्ड करके इतना और फिर इसे एक सिलाई अंदर की तरफ लगाएंगे इस तरह से इस पे हमारे हुक लगेंगे इस पे हम हैंड सिटिज करेंगे और तब इस पे हम अपने हुक लगाएंगे से और देखे यह भी तयार हो गई उसके बाद हमने यह वाइट कलर की पाइप इन लगाई हैं बनाई है यह देखिए ये white color की हमने हमने ये ये हमारा front वाला गला है तो हमने ये अंदर की तरफ fold करनी है अंदर की तरफ को हल्की सी pätzen दिखानी है तो हमने पहले इस पे एक अपन बंद कर लिये दूनों तरफ से और अब हम इसे इसमें से लेंगे अग्राइब के सेप के हिसाब से हमें पट्टी लगानी है तो यह देखिए इस साब से देखें हम दूसरे तरफी ऐसी लगाएंगे यह हमारा दूसरे पीसे तो हम इसमें भी ऐसी लगाएंगे इसके बाद इतना कट करेंगे और यह देखिए हम इसमें से थोड़ा-थोड़ा कपड़ा कट करेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा ज्यादा है इसे हम इतना इतना थोड़ा-थोड़ा कट करेंगे इसी तरह से हम इसमें से भी कट करेंगे जो देखिए इसमें से भी हम इसे थोड़ा-थोड़ा कट करेंगे और इसके बाद हम इसे हैंड स्टिच करेंगे देखिए हमें यह पाइपिन हलकी दिखानी है जो हम इसमें हैंड स्टिच करेंगे तो यह हमें इस प्रकार से दिखानी है इतनी यह हम आपको करके बताएंगे सबसे पहले तो हम इन हिस्सों को जोड़ेंगे देखिए यह हमारा बैक वाला पीस है और यह हमारा फ्रेंट वाला है तो हम इनको इस तरह से जोड़ेंगे हमने पाइपिन सबसे पहले इसलिए लगाई थी क्योंकि अगर हम बाद में लगाते तो हमारा ये हिस्सा सिलाई में आजा तो हमको बहुत प्रॉब्लम होती जह हम इसे लगाते इसलिए हमने पहले से तयार की हुए यह पाइपिन को हमें इस तरह से बहान निकालना है यह एक बार और सिलाई लगाएंगे ऐसे हम अपने दूसरे वाली सोल्डर पे भी हम ऐसे ही सिलाई लगा की तयार करेंगे अब यह देखिए फ्रेंट अब हम आपको बाजू लगाना बताएंगी देखिए यह हमने कपड़ा यहां से ज्यादा कट किया था और यहां से भी हमने फ्रेंट वाले गले में से जो हमने यह मुड़े की निसान लगाए थे तो हमने ज्यादा कपड़ा कट किया था तो यह यहां पर देखिए यह कप्ड़ा हमारा कट है जादा तो हमें यह इसी बाजू में इसी मुड़े पर जोगना है यहां पर इस तरह से इससे हमारे बाजू की सेप अच्छी आती है इसे हम चारू तरब से अपनी बाजू नाप के लगा लेंगे यह देखिए यह हमारा फाइनल होने को आया है इसके बाजू लग के तयार है इसके बाद हम बाजू की जो हमें अपने लंबाई लेनी है उसके हिसाब से हम कपड़ा कोल्ड करेंगे देखिए यह हमें इतना कपड़ा कोल्ड करना है आप इससे जादा भी कर सकती है आप इससे कम कर सकती है जितनी आप बाजू की लेंद रखना चाहें आप उसी हिसाब से रख सकती है कि देखिए यह हमारा फाइनल होने को आया है यह हमारी बाजू लगती तैयार है यह देखिए हम इस बैक वाले पीस में हम यह गोल्डन कलर की लेस लगाएंगे पीछे की साइड को यह हमने अंगर की तरफ कोड़ करके इसमें लेस लगाई है यह हुआ है कि जुए है कि देखिए है यह हमने इसकी बाजू भी जोएंट कर ली है इसमें इस तरह से और यह लेस भी लगा कि हमनी तईयार कर लिए है अब हम आपको इसमें मोति लगाना बताएंगे जो हम इसमें मोती लगाएंगे अब यह देखिए हम इस बैख वाली पीस में मोती लगाएंगे यह देखिए यहां से जो हमने कमूरे बनाई है इनके यह वाइट है नीचे और उपर ब्लेक है इसके उपर ब्लेक के उपर हमें मोती रखना है सबसे पहले हमें यहां से सुही निकालनी है इस तरह से लगाएंगे इनको हम इस तरह से लगाएंगे यह देखिए ऐसे ही हम इस पीस में लगाएंगे यहां से यह दोनों पीस जोइंट हो जाएंगे और मोती लगाके अच्छे लगेंगे ऐसे ही हम अपने सारे मोती गले के उपर लगाएंगे अब यह देखिए जो हमारी यह पट्टी हमने लगाए थी फ्रेंट गले पे और हम इसे फोल्ड करेंगे देखिए यहां से हमने थोड़ा सा कपड़ा छोड़ा था एक्स्ट्रा इसको हम अंदर की तरफ को ऐसे पूल्ड करके और इसे हम इस तरह से लगाएंगे इतनी हमें बाहर की तरफ दिखानी है और इतनी हमें अंदर की तरफ करेंगे हमारी जैसे हमने अपने बैक गले में वाइट कलर सी पाइपिन लगाई थी वह हमारी थोड़ी मोटी है तो हम आगे थोड़ी पतली लगाएंगे इससे यह देखिए अब यहां से हमारी से अच्छी आएगी यहां से हमें ऐसे ही सुई को ऐसे ही निकालना है यह देखिए इस तरह से हमें इसे ही फाइनल कर दिना ऐसे हमें इसकी ऐसे हैंड स्टिच करके यह देखिए अब हम इसमें गोल्डन कलर की लेस लगाएंगे बाजूों पर हम बाजू को इस तरह से खोलेंगे इस तरह से खोलने के बाद लेस को इस तरह से नीचे बंद बाजू पर लेस लगाने का यह फायदा होता है कि लेस हमारी ज्यादा खराब भी नहीं होती और जितनी हमें लेस चाहिए फिटिंग के हिसाब से इतनी लेस हम ले पाते हैं देखे ऐसे बाजू को खोल के यह हमारी बंद बाजू है तो इसी प्रकार से ऐसे रखके और सीधी सिलाई लगानी है अब आइसे खोलते हुए जाना है और लेस को इस तरह सीधा रखके पस सीधी सिलाई लगाने है जो की अब अ अ यह देखिए हमारा फाइनल हो गया यहां पर आके हमारा फाइनल हो गया यहां से हम लेज को इस तरह से कट करेंगे के देखिए मोति वारी लेज है तो हम हलकी सी सिलाई इसे बंद करने के लगाएंगे इस तरह से बाजू को उल्टा करके और इस लेज को इस तरह से यह देखिए फ्रेंट्स यह हमारा ब्लाव आपके सामने बनके तैयार है हमने इसमें भी मूती लगाए है और यह देखिए बाजूमों पे हमने गोल्डन कलर की लेस लगाई है और गोल्डन कलर की लेस ही हमने नीचे लगाई है और यह देखिए यह हमारा फ्रेंट पीस है फ्रेंट पीस पे भी हमने पतली वाली पाइपिन लगाई है वाइट कलर की और यह देखिए यह हमारा बिलोच आपके सामने बनके अब तयार है अगर आपको हमारा वीडियो समझने में कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज आप हमें कम प्सक्राइब जरूर करें, थैंक यू